Hello friends, good morning. आज मैं आप लोगों के साथ अपना फुल डे रूटीन शेयर कर रही हूँ कि मैं ब्रेकफास्ट में, लंच में, डिनर में, स्नैक में क्या क्या खाती हूँ, किस तरीके से रुद्र को वर्क के साथ मैनेज करती हूँ। तो इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए।
आफ्टर फ्रेशन अप मैं सबसे पहले अपने लिए एक ग्लास गुनगुना पानी पीती हूँ। मैं सिंपल पानी पीती हूँ, आप चाहो तो इसमें जीरा भी ऐड कर सकते हो, लेमन हनी ऐड कर सकते हो। उसके बाद में मैं रात को ही किशमिश और बादाम भिगो के सोती हूँ। पानी पीने के बाद में मैं यही खाती हूँ, एटलीस्ट टेन किशमिश मैं लेती ही लेती हूँ और दो बादाम लेती हूँ। गर्मी है तो मैं ज़्यादा नहीं लेती। उसके बाद में मैं एक्सरसाइज करने के लिए ऊपर छत पे चली जाती हूँ।
एंड एक्सरसाइज मैं डेली सेम नहीं करती, मैंने डिवाइड कर रखा, किसी दिन कार्डियो करती हूँ, किसी दिन योगा करती हूँ, किसी दिन जंपिंग करती हूँ। आफ्टर एक्सरसाइज मैं थोड़ी देर रेस्ट करती हूँ, पसीने सुखाती हूँ, ड्रेस चेंज करती हूँ। उसके बाद में टाइम हो रहा है सेवन ओ क्लॉक और मैं आ गई यहाँ पर ब्रेकफास्ट बनाने के लिए। ब्रेकफास्ट में मैं आज मूंग दाल का हलवा बना रही हूँ। साथ के साथ मैंने यहाँ पे फली और आलू बॉइल्ड होने के लिए रख दिए और मैं यहाँ पे आटा लगा रही हूँ। और यहाँ पे मैंने आटे में ऑयल ऐड किया है, नमक ऐड किया है, हल्दी ऐड की है, मिर्ची ऐड की है, थोड़ी सी सौंफ ऐड कर रही हूँ। मैं हम बाटे के अकॉर्डिंग आटा लगा रही हूँ, बट इस आटे के पराठे बहुत टेस्टी बनते हैं और हमारा हलवा बनके तैयार है। साथ में मैंने यहाँ पे रुद्र के लिए चिप्स रखी है क्योंकि वो मीठे से बोर हो जाता है।
खा के बताओ वन बाइट मम्मम को, आपकी छोटी वाली स्पून से। ये रही ना।
एंड रुद्र को मीठा खाना बहुत कम पसंद है, बहुत रेयर ही मीठा खाता है। हलवा, खीर वगैरह ये बहुत कम खाता है, एक या दो स्पून खाएगा वरना नहीं भी खाता। तो मैं क्या करती हूँ, थोड़ा सा इसे डाइवर्ट करती हूँ, फिर जाके इसे खिलाती हूँ, जैसे कि इसे टॉयज के साथ थोड़ा सा बिजी करती हूँ या फिर बुक्स में, किसी ना किसी चीज़ में, कभी कभी फ़ोन में भी बिजी कर देती हूँ। ऐसा नहीं फ़ोन में नहीं देती, कब इसे फ़ोन भी मैं देती हूँ खाने के टाइम पर, जब ये नहीं खा रहा होता मुझे इसे खिलाना होता है। आफ्टर ब्रेकफास्ट मैं क्लीनिंग करना स्टार्ट कर देती हूँ क्योंकि सुबह ये लोग सो रहे होते हैं, जब मैं जगती हूँ तो उस टाइम पे मैं बेड नहीं बना पाती, तो मुझे इस टाइम पे टाइम मिलता है क्लीनिंग करने का, डस्टिंग करने का। तो आज मैं बेडशीट भी चेंज कर रही हूँ क्योंकि गंदी हो रखी थी। मैं डेली डस्टिंग करती हूँ, उससे क्या होता है कि रूम भी साफ़ रहता है और मुझे इतना ज़्यादा बर्डन नहीं पड़ता कि भाई बहुत ज़्यादा हो गया हो, तो ईजी रहता है और मन को सुकून मिलता है जब घर साफ साफ लगता है ना।
क्या हो गया बेटा? ओ मेरे बच्चे को छोड़ो, बचाओ मेरे बेटे को, है ना, है ना बेटा, बचा लिया, जाओ। किसने परेशान किया आपको बेटा? पापा ने। आ जाओ मेरी जान। रुद्र छोड़ो छोड़ो।
एंड इसकी पापा ऑफिस के लिए रेडी होने के लिए गए और यहाँ रुद्र मेरी हेल्प कर रहा है डस्टिंग में, क्लीनिंग में। एंड पता है जो काम मैं फाइव मिनट्स में कर सकती हूँ वो काम मैं रुद्र के साथ मिलके दस मिनट में करती हूँ क्योंकि इसको भी साथ में लेके चलना होता है। एंड इसे मेरे साथ काम करना किसी एक्टिविटी करने से भी ज़्यादा पसंद है। आप लोग कैसे करते हैं? आपका बेबी भी आपके साथ ऐसे बीच बीच में आके डिस्टर्ब करता है क्या, या फिर आप लोगों से अलग से खेल रहा होता है और आप डस्टिंग वगैरह कुछ भी काम कर रही हो तो मैं तो खाना बना रही हूँ चाहे डस्टिंग कर रही हूँ, मेरे साथ हमेशा रहता ही रहता है।
मेरी हो गई और हालत देखो, इतने भयंकर पसीने आ रहे हैं ना।
हालत ख़राब हो जाती है डस्टिंग करते टाइम। तो गर्मी इतनी ज़्यादा हो गई और अभी टाइम भी ज़्यादा नहीं हुआ, बहुत कम टाइम हुआ है, एट थर्टी हुए और आप देखो पसीने इतने ज़्यादा आ रहे हैं, बहुत बुरी हालत है।
और यहाँ मैंने साथ के साथ बेडशीट को धोने के लिए लगा दिया, क्योंकि बाद में धूप हो जाती है ना, तो फिर या तो लेट सुखाते हो या फिर जल्दी सुखाते हो, ज़्यादा अच्छा रहता है, वरना कलर फेड होने का पूरे पूरे चांसेज होते हैं बेडशीट के, इसलिए छाया में सुखानी चाहिए। और अभी तो गर्मी बहुत ज़्यादा और इतनी तेज़ धूप होती है ना कि थोड़ी देर में ही सूख जाता है, तो साथ के साथ मैं जल्दी ही ले भी आती हूँ। और अभी मैं झाड़ू लगा रही हूँ एंड ये सारे काम मैं इजीली नाइन थर्टी तक कर लेती हूँ अपने फिनिश, क्योंकि जितनी जल्दी आप जगोगे, जितनी जल्दी आप काम करोगे ना, उतनी जल्दी फिनिश हो जाते हैं। आफ्टर झाड़ू मैं पोछा लगाऊंगी यहाँ पे। एंड जब सफाई हो जाती है ना, मुझे ऐसा लगता है कि मेरा सबसे बड़ा काम फिनिश हो गया, अब तो छोटे छोटे काम है वो तो मैं चलते चलते कर लूँगी।
बटन आलू नहीं मन बटन नहीं करना।
ये है ना, आजकल मुझे ना बर्तन साफ करने देता है ना मुझे खाना बनाने देता है और रोना स्टार्ट कर देता है। बहुत डिफिकल्ट हो रहा है। इसे ये कौन सा टेंट्रम मैं बोलूँ, समझ ही नहीं आ रहा, जो मुझे नहीं आ रहा तो फिर कौन करेगा बेबी?
नहीं मन करना पापा
पापा के पास कहाँ टाइम है, पापा काम करेंगे ना।
निकलती है और बटन करते हैं।
मम्मा को कर लेने दो ना बेटा, प्लीज।
नहीं नहीं।
चल डॉक्टर के पास जा रहे हो ऐसे?
हाँ।
तो ये डॉक्टर के पास जा रहा है ऐसे और इसको नहलाने लेके जा रही हूँ अभी, फिर मैं नहाऊंगी, पहले से नहला देती हूँ वरना फिर से भीग जाऊंगी ना।
एंड नहलाने के बाद में कुछ देर अपने टॉयज के साथ खेल रहा था, तो मैं नहाने चली गई। अगर ये टॉयज के साथ नहीं खेलता है तो कभी कभी मुझे इसको फ़ोन भी दे के जाना पड़ता है, क्योंकि फ़ोन में ही बिजी हो जाता है, तब तक मैं नहा के आ जाती हूँ। और नहा के आने के बाद में बस मैं थोड़ा सा मेकअप कर रही हूँ। मेकअप तो मैं ज़्यादा नहीं करती हूँ, डेली बेसिस पे सिर्फ आईब्रो फिल करती हूँ, काजल लगाती हूँ और लिप बाम लगाती हूँ, इससे ज़्यादा मैं कुछ भी नहीं लगाती। नो फाउंडेशन, ओनली क्रीम ज़रूर लगाती हूँ मैं अपनी।
बस नहा के मैं रेडी हो चुकी हूँ और अब थोड़ी देर रुद्र को लेके बैठूंगी। मेरे पास टाइम है क्योंकि लंच की ऑलमोस्ट प्रिपरेशन हो चुकी है, बस बनाना बाकी है। तो थोड़ी देर इसके साथ बैठूंगी और फिर जो मेरे काम एक्स्ट्रा काम है वो करूंगी, थोड़ी देर खुद का टाइम पास करूंगी इंस्टाग्राम चला के एंड वीडियो देखूंगी जो मैंने अभी ऐड किया है वो कितना परसेंट बना है, कुछ बना भी है क्या ढंग का अपलोडिंग के लायक। ये क्या किया है आपने आज?
One two.
One two क्या आई तो आपने दुकान लगा दी।
हाँ।
ऐसे कोई लगाता है?
नहीं, नानी लगाते हैं।
नानू लगाते हैं?
हाँ।
किसकी दुकान लगाते हैं नानू?
इतनी।
इन सब की दुकान नानू लगाते हैं?
नहीं नहीं, दवाई लगाते हैं।
तो दवाई की दुकान लगाते हैं। चलो एक काम करो, आज मम्मा को आप जितने भी पिंक कलर्स है ना, सारे पिंक कलर्स मम्मा को लाके दो। पिंक कलर्स कौन कौन से बताओ, मम्मा को लाके दो, लाके दो मम्मा को सारे पिंक कलर्स, जितने भी पिंक कलर्स है ना मम्मा को लाके दो आज।
ये एक बहुत अच्छा तरीका होता है बच्चों को कलर सिखाने का। आप उन्हीं के टॉयज के थ्रू उन्हें कलर सिखा सकते हो। बच्चे बहुत इंटरेस्ट लेते हैं और कलर सिखाना बहुत ईजी हो जाता है। जिस तरीके से मैंने यहाँ पे टास्क दिया है रुद्र को कि वो मुझे पिंक कलर के जितने भी टॉयज है उसको मुझे ला के देगा, फिर मैं उसे purple colour, orange colour, green colour इस तरीके से मांगती जाती हूँ तो वो देता जाता है। तो इसलिए क्या होता है, बच्चा कलर आराम से सीख जाता है और बहुत ईजी होता है। बच्चे के जो टॉयज होते हैं उनमें उसका इंटरेस्ट भी ज़्यादा होता है।
को इसने सारे कलर्स को डिफ्रेंशिएट करके अलग कर दिया। इस तरीके से मैं इसको टास्क देती रहती हूँ। या ऑरेंज में ऑरेंज, पिंक, येलो, पर्पल। अरे वाह मेरी जान।
कपड़े भी मेरे यहाँ पे धुल के रेडी हो गए हैं, बस इन्हें सुखाना है। उसके बाद में मैं लंच बनाने की प्रिपरेशन करूँगी। लंच की प्रिपरेशन तो ऑलरेडी हो चुकी है, बस बनाना बाकी है।
एंड अभी मैं आ गई हूँ किचन में, रुद्र को छोड़ के आई हूँ रूम में, वो अकेले खेल रहा है, उसको टास्क देके आ गई। वो टास्क कंप्लीट करेगा फिर जो मेरे पास आएगा मुझे बुलाने के लिए, तब तक मैं उसके लिए लंच की तैयारी कर लूँगी। लंच बन जाएगा मेरा। तो मैं रुद्र के लिए बना रही हूँ फली की सब्जी और रोटी, और हमारे लिए बना रही हूँ फली बाटी।
एंड यहाँ पे मैंने कढ़ाई के अंदर तेल ऐड किया, इसमें ऑलरेडी घी ऐड था क्योंकि इसमें हलवा बना था तो घी डला हुआ था, तो मैं उसी में बना रही हूँ। फिर उसमें मैंने जीरा राई ऐड की थी, अनियन ऐड किए, लहसुन ऐड किया है और ग्रीन चिली ऐड किया है। लहसुन के बिना तो फली की सब्जी बिल्कुल अधूरी है, तो खूब सारा लहसुन आप ज़रूर डालिए फली की सब्जी में। मसाले में यहाँ पे ऐड कर रही हूँ हल्दी पाउडर ऐड कर रही हूँ, कश्मीरी मिर्च ऐड कर रही हूँ, नमक ऐड कर रही हूँ। एंड थोड़े से मैंने यहाँ पे आलू एक्स्ट्रा में ऐड किए क्योंकि रुद्र के लिए मैं बाद में निकाल लूँगी। और मैंने यहाँ पे अपने लिए बाटी ऐड की जो मैंने कि पहले से बॉईल कर ली थी।
पता है अभी रुद्र ने पानी फैला दिया बहुत सारा, और है ना, और फिर खुद ही पोछा लेके आता है और पोछा लगाता है।
और गर्मियों में खुद को हाइड्रेट रखने के लिए बीच बीच में पानी ज़रूर पीते रहिए। पानी वैसे बैठ के पीना चाहिए, बट अभी मैं किचन में खड़े खड़े पी रही हूँ। आप लोगों को तो ज्ञान दे रही हूँ, बट मैं भी अप्लाई करती हूँ कभी कभी जब मुझे जल्दी रहता है ना, उस केस में ही मैं खड़े खड़े पानी पीती हूँ, वरना मैं मोस्टली पानी ट्राई करती हूँ कि मैं बैठ के पीऊँ। और हाँ, गर्मियों में एटलीस्ट तीन लीटर चार लीटर पानी आप पीजिए, क्योंकि जितना ज़्यादा आप पानी पियोगे आपकी बॉडी हाइड्रेट रहेगी और वेट लॉस अगर आप कर रहे हो तो वो वेट लॉस में भी आपकी बहुत ज़्यादा हेल्प करेगा। और यहाँ रुद्र को मैं पहले उसके टॉयज को इकट्ठे करने के लिए बोल रही हूँ क्योंकि वो सारा फैला के बैठा हुआ था। खाना खाने के बाद में रुद्र को सुलाने का टाइम होता है और ये सबसे डिफ़िकल्ट टाइम होता है यार, ये बहुत ज़्यादा टाइम लेने लग गया आजकल सुलाने में। और अगर मैं इसे नहीं सुलाऊंगी ना तो ये पूरे दिन नहीं सोएगा, तो इसको सुलाना बहुत ज़्यादा ज़रूरी होता है मेरे लिए। तो मैं यहाँ पे कोशिश कर रही हूँ उसको बेड पे लेके लेट गई कि थोड़ी देर में इसको टाइम दो, फिर ये सो जाता है। और आज इवनिंग स्नैक में हम दोनों खा रहे हैं मस्क मेलन। रुद्र को मस्क मेलन बिल्कुल पसंद नहीं है, बट अभी इसने धीरे धीरे करके थोड़ा थोड़ा खाना स्टार्ट किया, क्योंकि जब भी मैं लेके आती हूँ इसे ज़रूर खिलाती हूँ, तो धीरे धीरे से थोड़ा थोड़ा टेस्ट पसंद आने लगा है।
आफ्टर स्नैक फिर मैं इसे थोड़ी देर के लिए फिर से लेके बैठती हूँ, जो भी इसका मन करता है मुझे बताता है। तो आज मैंने इसको इस तरीके से ए बी सी डी लिख के दी थी और ये लिखना देखो इसने कुछ कुछ सीखा है, थोड़ा स्टार्ट किया है। फिर हम लोग छत पे आ गए थे और ये इस तरीके के पीछे ना वाइट कलर के भी हैं और दो तीन अलग कलर के भी, एक पिंक कलर भी हो रखा है। तो वो घर में ही रहते, वो जाते ही नहीं है। तो फिर रुद्र इनके साथ खेलता है। और अभी टाइम हो रहा है सिक्स ओ क्लॉक और रुद्र यहाँ पे डांस कर रहा है, क्योंकि मैं इसको थोड़ा थोड़ा डांस सिखाती हूँ। मैं ऐड करती हूँ कि डेली डांस थोड़ा थोड़ा करे और मैं इसकी हेल्प कर रही होती हूँ उसको सिखाने में। फिर उसके बाद में मेरा भुट्टे खाने का मन कर रहा था तो मैंने यहाँ पे भुट्टा अपने लिए सीखा था। मैं रुद्र को भी बोल रही हूँ खाने के लिए।
नहीं है, देखो मम्मा ने खाया, मम्मा खिलाते मुझसे खाओ, टेस्टी टेस्टी है।
अभी टाइम हो गया सेवन ओ क्लॉक और आज मैं डिनर में बना रही हूँ कढ़ी चावल। चावल मैंने बॉइल्ड होने के लिए रख दिया है यहाँ पे।
और आज डिनर में मैं बना रही हूँ कढ़ी एंड चावल। एक तरफ मैंने राइस बॉइल्ड होने के लिए रख दी, एक तरफ कढ़ी बन रही है।
कढ़ी को मैंने इंडक्शन पे ट्रांसफ़र कर दिया क्योंकि कढ़ी को ज़्यादा से ज़्यादा जितना उबालते ना उतना अच्छा टेस्ट आता है। तो मैं यहाँ पकौड़ी बना रही हूँ।
हाँ, चावल बन गए, कढ़ी बन गई, बॉइल्ड हो रही है इंडक्शन पे। तब तक मैं बना रही हूँ पकौड़ी। आज इन्होंने डिमांड की कि पकौड़े की कढ़ी बनाओ। वैसे तो गर्मी में मैं इनकी डिमांड पूरी नहीं करती, पर कभी कभी कर देती हूँ। मेरे को लगता है कि हाँ यार बहुत दिन हो गए, कर सकती हूँ।
मैं कढ़ी को फ्राई करने के लिए मैंने सरसों ऐड की, दाना मेथी ऐड की, लौंग ऐड की, खूब सारा लहसुन ऐड कर रही हूँ, अनियन ऐड कर रही हूँ, ग्रीन चिली मैं यहाँ पे ऐड कर रही हूँ और एक कटोरी मैंने हल्दी, नमक और लाल मिर्च का पाउडर पेस्ट बना के वो ऐड किया है। जब तक मसाला अच्छे से पक जाएगा, तेल छोड़ देगा, तब हम इसे कढ़ी में ऐड कर देंगे और हमारी कढ़ी बन के तैयार है। गार्निश करने के लिए मैंने हरा धनिया ऐड किया है और इस तरीके से आज का मेरा डे गया है।